सबसे पहले तो यही जानते हैं कि पुष्य नक्षत्र आखिर ये है क्या, इसका महत्व क्या है पंडित जी, और साल में कितनी बार पड़ता है पुष्य नक्षत्र और क्या सारे के सारे शुभ माने जा सकते हैं?
देखो ऐसा है आशा, हमारे सौरमंडल में हमारे मनीषियों ने 27 ग्रहों की परिकल्पना की है और एक अभिजीत नक्षत्र की भी परिकल्पना की गई है, जिसे मिलाकर के कुल 28 नक्षत्र होते हैं।
अच्छा।
लेकिन ज्योतिषीय गणित में या सर्वमान्य गणित में 27 नक्षत्रों को ही लेकर के सारी परिकल्पनाएं की गई हैं। 28वां अभिजीत मुहूर्त जो है, श्रवण का एक चौथा हिस्सा, धनिष्ठा का चौथा हिस्सा मिलाकर के अभिजीत मुहूर्त होता है, अभिजीत नक्षत्र होता है।
जी।
ये कभी कभी ग्राह्य होता है विशेष अवसरों पर।
जी।
बाकी 27 नक्षत्र ही होते हैं। और 27 नक्षत्र ये निश्चित है कि 13 बार संक्रमण करते हैं एक साल में। एक नक्षत्र एक साल में 13 बार आता है, ठीक है।
13 बार।
तो ऐसे में जो पुष्य नक्षत्र है ये सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अब आप सोचोगे कि पंडित जी ये पुष्य नक्षत्र तो शनि का है, तो फिर ये सर्वश्रेष्ठ कैसे हो गया? जब शनि को आप सर्वश्रेष्ठ नहीं कहते हो तो शनि के बच्चे को कैसे आप सर्वश्रेष्ठ कह रहे हो? पुष्य नक्षत्र सर्वश्रेष्ठ माना जाता है इसलिए कि सौरमंडल में इसका गणितीय विस्तार 3 राशि 3 अंश 20 कला से 3 राशि 16 अंश 40 कला तक है। इस नक्षत्र के तारे हैं, ये 3 तारे तीर के समान आकाश में दिखाई देते हैं, जो वेधशालाओं से देखे जा सकते हैं। इसके तीर की नोक अनेक तारा समूहों के पुंज के रूप में दिखाई देती है। पुष्य को ऋग्वेद में तिष्य यानी शुभ या मांगलिक तारा भी कहते हैं। सूर्य जुलाई के तृतीय सप्ताह में पुष्य नक्षत्र में गोचर करता है। और बताऊं, पूर्वी उत्तर प्रदेश में, बिहार के पश्चिमी क्षेत्र में इसको चिरैया कहते हैं। बरसात में लोग नक्षत्रों के बारे में सूर्य के बात करते हैं। हाँ हाँ, अभी मृगशिरा लग गया है, मृगशिरा बहुत गर्मी कर रहा है, हाँ आद्रा लग गया है। मृगशिरा कस के तपे, आद्रा कुछ कुछ जाए, कहे घाघ सुन घाघनी, स्वान भात न खाए। जो आद्रा आदर करवावे, होय पुनर्वस हानि, उड़े चिरैया जाए आकाशे, होय असलेखा पानी। ये सब बरसात के लिए घाघ भड्डरी ने जो कहावतें कही हैं वो सूर्य के नक्षत्रों के आधार पर कही हैं, जिसमें पुष्य को चिरैया शब्द से संबोधित किया गया है। आज भी गांव के जो बड़े बुजुर्ग हैं ना, वो कहेंगे अब चिरैया आ गई है, अब ये उड़ेगी, अब बरसात कहाँ ठीक से होगी, अब ये उड़ उड़ के बरसात करेगी, कभी यहाँ बरसात करेगी, कभी वहाँ बरसात करेगी। इसी तरह से हस्त नक्षत्र जब आता है तो उसको लोग कहते हैं हथिया।
जब बहुत तेजी से हवा चलती है और मतलब फसलें घूमती हैं और बरसात तेजी से होती है तो लोग कहते हैं देखो हथिया ने सूंड घुमाया है, हथिया ने सूंड घुमाया है। ऐसी लोगों के बीच में बातें हैं और लोग इसको समझते हैं उसी सेंस में। तो पुष्य नक्षत्र में जब सूर्य गोचर करता है उस समय में नक्षत्र पूर्व में उदय होता है। मार्च के महीने में रात 9 बजे से 11 बजे तक पुष्य नक्षत्र अपने शिरोबिंद पर होता है। पौष मास की पूर्णिमा को चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में होता है, इसीलिए तो उसका नाम पौष है। तो शास्त्रों में पुष्य योग को 100 दोषों को दूर करने वाला, निश्चित सफलता प्रदान करने वाला और बहुमूल्य वस्तुओं की खरीदारी करने के लिए सर्वश्रेष्ठ और शुभ फलदायी माना गया है। भला ऐसा क्यों? इसलिए कि हमारे यहाँ जो नक्षत्रों का वर्गीकरण किया गया है वो लघु संज्ञक हैं, ध्रुव संज्ञक हैं, क्षिप्र संज्ञक हैं, मृदु संज्ञक हैं। इस तरह से कहते हैं हस्तास्वी पुख्य क्षिप्र लघु लघु गुरुस्तथा तस्मिन पण्य रतिज्ञानम भूसा शिष्पकलादिकम। पुष्य नक्षत्र गर्भाधान के लिए और गहना खरीदने के लिए और सुंदर कपड़े पहनने के लिए, सुंदर कपड़े खरीदने के लिए बहुत ही प्रशस्त माना जाता है। ये ध्रुव और मृदु संज्ञक नक्षत्र है। पुष्य नक्षत्र के संयोग से सर्वार्थ अमृत सिद्धि योग भी बनता है। रविवार को पुष्य नक्षत्र पड़ने से रवि पुष्य योग बनता है, जो सबसे अच्छा बताया गया है। शनिवार के दिन शनि पुष्य नक्षत्र के संयोग हो तो सर्वार्थ सिद्धि योग बनता है, क्योंकि वो उनका नक्षत्र है। पुष्य नक्षत्र को ब्रह्मा जी का श्राप भी मिला था, इसलिए शास्त्रोक्त विधान से पुष्य नक्षत्र में विवाह वर्जित माना गया है। विवाह के 13 नक्षत्र जरूर हैं, लेकिन कोई इस दुनिया में नहीं कह सकता है कि पुष्य नक्षत्र में भी विवाह होता है। नहीं होता है तो नहीं होता है। पुष्य नक्षत्र विवाह का मुहूर्त नहीं है। इसको ब्रह्मा जी का श्राप था कि तुम वैवाहिक कार्यक्रम में त्याग दिए जाओगे। तो कहने का मतलब जहां इसके अंदर हजारों हजार खूबियां हैं, वहीं खामियां भी हैं। तो इस विषय को भी ध्यान में रखना चाहिए। कहीं आपने ऐसा मन तो नहीं प्रिपेयर कर लिया कि अरे पुष्य नक्षत्र में तो सब कुछ होता है तो शादी भी बहुत अच्छी बात है, शादी भी कर लेना चाहिए। ऐसा नहीं है। सबके लिए सब चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं। शास्त्र और मर्यादाओं का पालन तो हमें करना ही चाहिए। जब हम अपने दिमाग से कोई चीज़ का निर्णय कर लेते हैं तो इसी को कहते हैं स्वेच्छाचार। स्वेच्छाचार कहते हैं। और स्वेच्छाचार न तो समाज के लिए अच्छा होता है, न देश के लिए अच्छा होता है, न धर्म के लिए अच्छा होता है। इसलिए शास्त्रों की मर्यादाओं में ही रहने का नाम जो है संस्कार है।
तो पुष्य नक्षत्र अपने साथ बहुत सारी शुभता लाता है, लेकिन जैसा पंडित जी ने बताया विवाह इसमें वर्जित होता है। लेकिन अगर इसी पुष्य नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है तो फिर आपका नेचर, आपका बिहेवियर, आपका फ्यूचर ये कैसा होता है? तो कुल मिलाकर के ठीक नहीं रहता है। लेकिन मैं आगे पंडित जी से ये जरूर जानने की कोशिश करूंगी पंडित जी कि अगर ऐसा है, तमाम कठिनाइयां तो है, लेकिन फिर भी हर एक चीज का उपाय आप बताते हैं, तो इसका भी जरूर बताइएगा। तो बात हो रही है पुष्य नक्षत्र की, कुल मिलाकर के शुभता अपने साथ लेकर आता है, लेकिन पुष्य नक्षत्र की दिशा, जी हाँ, दिशा कौन सी होती है और पुष्य नक्षत्र शरीर के किन भागों को प्रभावित करता है? पंडित जी, नक्षत्र भी भाग प्रभावित करते हैं शरीर के अलग अलग?
27 नक्षत्रों को पूरे शरीर पर नियोजित किया जाता है, इसको कहते हैं संघट चक्र।
अच्छा,
और हाँ, जहाँ ये नक्षत्र खराब पड़ता है वहीं उस शरीर में लक्षण, तिल, घाव, ये सब चीज़ें पाई जाती हैं।
संघट चक्र। अच्छा,
और कभी-कभी तो ये चक्र ऐसे बनाए जाते हैं कि तीन-तीन चक्रों का समूह 9 स्थानों पर स्थापित किया जाता है। जहाँ पापक ग्रहों के नक्षत्र होते हैं वहाँ गुल्म, तिल, इल्ला, मस्सा, ये सब विकार जो है शरीर में देखे जाते हैं। तो इनका बहुत बड़ा असर होता है शरीर में। ऐसा
तिल को आप विकार बता रहे, तिल तो खूबसूरत है और भाग्य का भी।
नहीं बेटा, विकार भी है, विकार भी है।
अच्छा जी,
अगर तिल किसी महिला के दक्षिण भाग में हो जाए तो पूरी जिंदगी संघर्ष में उसका जीवन चला जाएगा। अगर तिल नाक के इस पूर्वे पर हो जाए तो वैवाहिक जीवन विघटन हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तिल अगर किसी पुरुष के बाएं अंग में हो जाए, बाएं बांह पर हो जाए, तो उसके सारे प्रयास जिंदगी भर निष्फल जाएंगे। अगर किसी पुरुष के बाएं जांघ पर तिल का निशान हो जाए तो पूरे जिंदगी भर वो मुफ्त में दूसरों की सेवा करते मर जाएगा, अपने जीवन के लिए कुछ नहीं करेगा। लेकिन वही तिल अगर कंठ में किसी महिला के हो जाए तो वो राजलक्ष्मी पद्मिनी महिला की श्रेणी में आ जाएगी। अगर वही बाएं अंग में आ जाए, बाएं सीने पर तिल आ जाए, बाएं हाथ पर तिल आ जाए, बाएं पेट पर तिल आ जाए, तो वो सौभाग्यकांक्षिणी अर्थात हर प्रकार के सौभाग्य से युक्त होगी। तो तिल जिस तरह से है उसी तरह से मस्सा और उसी तरह से लक्षण। कुछ लोगों के कभी आपने अगर लक्षण देखा होगा ना तो बड़े बड़े लक्षण शरीर में दिखाई देते हैं, यहाँ तक कि चेहरे तक पर बड़े बड़े लक्षण लोगों के हरे रंग के और मतलब कि नीले रंग के दिखाई देते हैं, लहसुन जिसको कहते हैं।
लहसुन जिसको कहते हैं। जी जी जी।
और पीठ पर भी तिल और इल्ला का निशान होना, बाएं तरफ अगर पीठ पर इल्ला और तिल का निशान है तो सुखी बहन संतान होती है, दाहिने तरफ अगर है तो सुखी भाई संतान उसके बाद में होता है। इन सब लक्षणों को हमारे सामुद्रिक मिड में होता है, रीढ़ की हड्डी पर अगर होता है तो व्यक्ति स्वयं में मतलब कि ऊंचाइयों को प्राप्त करता है, लेकिन वो बैकबोन पे होना चाहिए।
और मिड में अगर हो? अच्छा,
तो कहने का मतलब हमारे यहाँ सामुद्रिक शास्त्र में इन सब चीज़ों का वर्णन किया गया है, वो भी ज्योतिष का ही एक अंग है।
ठीक है, तो इन चीज़ों को अच्छा भी आप कह सकते हो, खराब भी कह सकते हो।
जी।
तो देखो, पुष्य नक्षत्र जो है ये पुरुष नक्षत्र है। भले ही इसमें नारीत्व के गुण, संवेदनशीलता, ममता ज़्यादा मात्रा में है, लेकिन इस नक्षत्र का अधिष्ठाता देवगुरु बृहस्पति हैं और इस नक्षत्र में शरीर का मुख और चेहरा आता है। चेहरे के भावों का पुष्य से विशेष संबंध है। ये नक्षत्र पित्त प्रकृति का है। इस नक्षत्र की दिशा पश्चिम है और पश्चिम उत्तर और उत्तर दिशा है। पुष्य नक्षत्र शरीर के आमाशय, पसलियों और फेफड़ों का विशेष रूप से प्रतिनिधित्व करता है। ये शुभ ग्रहों से प्रभावित होकर इन्हें दृढ़, हिष्ट, पुष्ट और निरोगी बनाता है। पुष्य नक्षत्र के देवगुरु बृहस्पति ज्ञान, विज्ञान और नीति निर्धारण में व्यक्ति को अग्रणी बनाते हैं। ये नक्षत्र शनि दशा को दर्शाता है। जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि ये शनि का नक्षत्र है विंशोत्तरी दशा के अनुसार, और शनि स्थिरता का सूचक है। ऐसे में पुष्य नक्षत्र में किए गए कार्य स्थायी होते हैं। पुष्य नक्षत्र पापग्रह से युक्त या ग्रहों से बाधित हो और तारा चक्र के अनुसार प्रतिकूल हो तो भी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।